उत्तर प्रदेश चुनाव के नतीजों का दिन है, लगभग चार घंटे हो गए हैं और काउंटिंग जारी है। ऐसे में बीजेपी को कहीं ना कहीं बहुमत के पास पहुँच रही है, रुझान जो आ रहे हैं। बीजेपी के साथ निषाद पार्टी और अपना दल सहयोगी दल है, लगातार लड़े हैं, साथ रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है इसमें अपना दल। अपना दल ने जबकि तकरीबन सत्रह सीटों पर विधानसभा चुनाव लड़ रही है इस बार, लेकिन क्या खास बात है इस बार हमारे साथ मौजूद हैं राष्ट्रीय महासचिव आशीष पटेल जी अपना दल से। ये बताइए कि रुझान जो आ रहे हैं बीजेपी के देखा जा रहा है, क्या किस तरीके से देखते हैं आप इन रुझानों को?
देखिए, ये माननीय मोदी जी की गरीब कल्याण नीतियों की जीत है। माननीय योगी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश ने जिस तरह से गरीबों के कल्याण के लिए काम किया है, उसी का नतीजा है ये जो रुझान आ रहे हैं। थोड़ी देर में ये रुझान जब रिजल्ट में परिवर्तित हो जाएँगे तो आपको स्पष्ट हो जाएगा कि माननीय मोदी जी के नेतृत्व में किस प्रकार से उत्तर प्रदेश की जनता ने पुनः विश्वास जताया है। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा माननीय गृह मंत्री जी को, माननीय योगी जी को, जिनके नेतृत्व में उत्तर प्रदेश ने दोबारा पूर्ण बहुमत की सरकार बना करके एक नया इतिहास रचा है।
जी, आप, आप, आप जो पूर्वांचल की सीटें हैं अपना दल उस पर लड़ रही थी तकरीबन सत्रह सीटों पे, आपने एक सीट जो कमेरावादी हैं अपना दल उनके लिए माता जी के लिए छोड़ दी थी, क्या वजह थी छोड़ दी थी और सत्रह सीटों का क्या स्टेटस है?
देखिए, अभी जो रुझान आ रहे हैं उनमें अधिकांश सीटों पर हम आगे हैं। थोड़ा सा स्थिरता और घंटे भर में जब स्थिरता और आ जाएगी तो आपको स्पष्ट हो जाएगा कि हम पिछले चुनावों की तरह 14, 17 और 19 की तरह अपना स्ट्राइक राइट फिर से दिखाएँगे। रही बात कमेरावादी के लिए प्रतापगढ़ सीट छोड़ने का, तो वो हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की माता जी हैं और उनके प्रति जो उनका स्नेह है, उस स्नेह के आगे राजनीति बौनी है।
पल्लवी पटेल भी हैं, अनुप्रिया पटेल जी की सिस्टर हैं, वो भी लड़ रही हैं चुनाव में, और आपके बीजेपी से मौर्य जी भी हैं वहाँ पर। आपको लगता है क्या किस तरीके का, क्योंकि अभी जो रुझान आ रहा है उसमें कुछ और रिजल्ट है, एक परिवार है एक तरफ, दूसरी तरफ पार्टी है आपकी।
देखिए, निश्चित तौर पे अगर आदरणीय पल्लवी जी जो है अगर परिवार के साथ रहती और हम सब लोग मिल करके चलते तो निश्चित तौर पे हमें भी बहुत खुशी होती। पर चूँकि उन्होंने आदरणीय डॉक्टर सोनेलाल पटेल साहब की विचारधारा को त्याग करके समाजवादी पार्टी के सिंबल पर चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है, तो जनता ने उनको उसका जवाब दे दिया है। और निश्चित तौर पे जो अभी तक मेरे पास सूचनाएँ हैं उसमें पल्लवी जी पीछे चल रही हैं और सिराथू की जनता ने उनको विचारधारा त्यागने का जवाब दे दिया है।
तो मान के चलें कि परिवार इस बार हारेगा और बीजेपी पार्टी यानी कि आपकी पार्टी अब जीतेगी, सही होगा।
देखिए, हम इसको परिवार के रूप में मत देखिए, क्योंकि जब हम लोग एक चुनाव मिल करके लड़ रहे हैं तो हम और हमारे सहयोगी दल अपनी नीतियों को जनता तक पहुंचाएं और उसी का परिणाम रहा कि जनता ने हम पर पूरा विश्वास दिखाया।
कितनी सीटें लगभग आ रही हैं अपना दल की, क्योंकि रुझान तो आपके पक्ष में।
आ, मैं तो ये कहूँगा कि पिछले चुनाव की तरह हमारा स्ट्राइक रेट रहेगा, थोड़ा सा और एक घंटे का इंतजार करिए, निश्चित तौर पे पूरा रिजल्ट सामने आ जाएगा।
थैंक यू बात करने के लिए। आशीष पटेल जी, साफ तौर से मानना है कि रुझान जिस हिसाब से है, अपना दल अपनी सारी सीटों पर कहीं ना कहीं मजबूती से फाइट कर रही है और सारी सीटें जीत कर ही आएगी। साफ तौर से परिवार भी उनके सामने है, जो समाजवादी पार्टी से उनका मानना है कि परिवार अलग है और पार्टी की नीतियां अलग हैं, और नसीहत भी दी है कि समाजवादी पार्टी में जाने के बाद परिवार का जो हाल हुआ है, यानी कि जिस तरीके से उनकी सीट हारेंगी, कहीं ना कहीं ये बीजेपी और अपना दल के लिए एक अलग बात होगी। लखनऊ से कैमरा पर्सन नीरज कुमार के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।